सेकंड मतलब
तो हेलो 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 भाई लोग, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे बिल्कुल नए वीडियो में। और गाइस आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ड्रैग हेडशॉट मारने के बाद लास्ट गोली बॉडी पे लग के जो बॉडी शॉट से कहलाती है, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है और उस प्रॉब्लम के पीछे का जो रीजन है वो भी क्या है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि ये प्रॉब्लम क्यों होती है और इस प्रॉब्लम का proper solution, perfect hundred percent working solution क्या है और उसको किस तरह से आप अपने फ़ोन में या पीसी में या टैबलेट में इंप्लीमेंट कर सकते हो। चाहे आप एंड्रॉयड प्लेयर हो, चाहे आप आईफोन प्लेयर हो, आप आईपैड पे खेलते हो या आप पीसी पे खेलते हो, आपके लिए ये चीज़ हंड्रेड एंड टेन परसेंट काम करेगी अगर आप मेरी दी गई टिप्स जो है उसको प्रॉपर फॉलो करोगे तो। अगर आप इसके अंदर कोई भी गलती करोगे या फिर ऊपर नीचे थोड़ा भी प्लस माइनस होगा तो चांसेस है कि आपकी ये ट्रिक जो है वो काम नहीं करेगी। तो आज इस वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए पूरा देखना ताकि आपको पता चल जाए कि चीजें क्या करनी है, किसका ध्यान रखना है और कौन सी चीजें प्रॉपरली फॉलो करनी है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल आइकन क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लेना ताकि आने वाले नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं प्रॉब्लम की। तो प्रॉब्लम यह है कि ड्रैग हेडशॉट लगने के बाद लास्ट गोली बॉडी पे लग जाती है और हमारा जो किल है जो कि हमें हेडशॉट से मिलना चाहिए वो बॉडी शॉट से मिलता है और इसके कारण हमारा ओवरऑल जो हेडशॉट रेट है वो भी डाउन हो जाता है और बंदों को किल फीड में हेडशॉट लिखा हुआ भी नहीं दिखता, तो पब्लिक सोचती है कि भाई तू हेडशॉट नहीं मार सकता है। तो उसका सॉल्यूशन जो है वो मैं आज आपको बताऊं। उससे पहले आपको मैं समझाऊंगा कि ये प्रॉब्लम क्यों होता है। तो इस प्रॉब्लम को समझने के लिए हम सबसे पहले एम असिस्ट क्या है उसे समझ लेते हैं। तो गाइस एम असिस्ट की बात करें ना, तो आप जब भी अपने एनिमी के नजदीक अपने सेंटर में जो क्रॉस हेयर रहता है जिसे बंदे एम बोलते हैं या डॉट बोलते हैं, उसको जब भी आप अपने एनिमी के नजदीक ले जाओगे, गाइस मैं यहां पर ग्लोअल की बात नहीं कर रहा हूं, जब आप एनिमी के नजदीक ले जाओगे तो वो लाल कलर का हो जाएगा और उसके बाद जब आप फायर बटन को प्रेस करोगे तो वो ऑटोमेटिकली बंदे के पेट के ऊपर चिपक जाएगा, मतलब कि उसकी जो वेस्ट है उसके बिल्कुल सेंटर में चिपक जाएगा। ये जो पूरा का पूरा फंडा है उसे एम असिस्ट कहते हैं। मतलब कि आपका एम अगर एनिमी के थोड़े भी आजू बाजू में है और आपने फायर बटन दबाया तो एम जो है वो बंदे के ऊपर चिपका रहता है और आपको अच्छी तरह से गोलियां कनेक्ट करने को मिलती है। अब होता क्या है कि जब आप ड्रैग हेडशॉट मारते हो तब आप ये जो एम असिस्ट एक बार लॉक हो चुका है उसे फायर बटन की मदद से एनिमी के हेड के ऊपर ले जाते हो और उसके बाद जितनी भी गोलियां हैं सबकी सब गोलियां हेड पे लगती है और आप अपने एनिमी को हेडशॉट मार के इजीली मार सकते हो। मगर यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो कुछ इस तरह से होती है कि आप जब ड्रैग हेडशॉट मारना शुरू करते हो उस टाइम पे आपको लगता है कि आपकी जो सेंसिटिविटी है वो कम है, जिसके कारण आपके हेडशॉट नहीं लग रहे हैं और आप फायर बटन को ज़रूरत से ज़्यादा स्पीड में खींच देते हो, जिसके कारण आपकी एक गोली सामने वाले बंदे के सर पे लगती है, उसके बाद भी आप अपना फायर बटन ऊपर ले जा रहे होते हो, जिसके कारण आपका एम एनिमी के बिल्कुल ऊपर चला जाता है। अब जैसे मैंने आपको एम असिस्ट समझाया उसके मुताबिक एम जो है वो एनिमी के जब भी आसपास में रहता है तो वो ऑटोमेटिकली एनिमी के सेंटर पे आ जाता है, तो वो एम वापस आ जाएगा एनिमी के पेट के ऊपर। अब आपने जो एक हेडशॉट मारा है उसके अंदर आपने बंदे को अच्छा सा डेढ़ सौ के आसपास का डैमेज दे दिया होगा। आगे आपने जो एक या दो बॉडी शॉट मारे उससे आपने बंदे को तीस चालीस का डैमेज दे दिया होगा, तो अब बंदा बचा होगा एक या दो गोली का। वो गोली बंदे को लगेगी उसके बिल्कुल पेट के ऊपर और आपकी किल जो है वो आपको मिलेगी बॉडी शॉट से। तो यहां पर हमें पता चल गया है कि हमारा प्रॉब्लम क्या है। अब गाइज मैं आपको बताता हूं कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किस तरह से ला सकते हो। तो गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो नहीं किया तो गाइज जाके फटाक से इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, वहां पे आपको ओपी ओपी गेम प्ले देखने को मिलता है। और उसी के साथ गाइज आपको मुझे कॉमेंट करके बताना है कि आपका हेडशॉट रेट कितना है और आप सी एस खेलना पसंद करते हो या बैटल रॉयल खेलना पसंद करते हो। तो गाइज सॉल्यूशन के अंदर हमारे पास दो अलग अलग टाइप के सॉल्यूशन है, जिसमें से जो सबसे पहला सॉल्यूशन है वो गाइस काफी इजी है और वो किसी भी लेवल का बंदा किसी भी डिवाइस के अंदर बहुत आसानी से यूज कर सकता है और मैक्सिमम बंदे इस सॉल्यूशन को इवन यूज भी कर रहे होंगे। और इस सॉल्यूशन का नाम है हाई डैमेज हेडशॉट। मतलब कि आपको ऐसी गन यूज करनी है जिसका एक हेडशॉट ही दो सौ के प्लस डैमेज दे दे, तो दूसरी गोली मारने का सवाल नहीं पैदा होगा और बंदे की बॉडी शॉट से किल आने का भी सवाल पैदा नहीं होगा। और ये चीज मैक्सिमम आप लॉन्ग रेंज में कर सकते हो। शॉर्ट रेंज के लिए दूसरा सॉल्यूशन है मेरे पास। तो हाई डैमेज वाली गन्स की बात करें तो उसके अंदर आप S V D, S K S, M one four, Woodpecker, A K जैसी गन्स को यूज कर सकते हो, जिसके अंदर आप अगर हाई लेवल का मजल या इवन साइलेंसर भी लगाते हो तो लॉन्ग रेंज के अंदर आपको बंदे को दो सौ प्लस का हेडशॉट मिलेगा और आप आसानी से हेडशॉट से उस बंदे की किल कंफर्म कर सकते हो। भले आप वन टैप ना मारो, सीधा फायर बटन को ऊपर खींचो, पहली बॉडी शॉट लगेगी मगर दूसरी हेडशॉट लग जाएगी और आपकी किल ड्रैग हेडशॉट या वन टैप हेडशॉट आप जो भी बोलो उससे आपको मिलेगी। अब गाइस बात करते हैं दूसरे सॉल्यूशन की जो कि मैक्सिमम बंदों को जरूरत है, और ये सॉल्यूशन काम करता है मिड रेंज से शॉर्ट रेंज के अंदर। अगर आप लॉन्ग रेंज में सॉल्यूशन को यूज करने जाओगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, मगर आपको उतना सफिशिएंट डैमेज नहीं मिलेगा। तो आप जो है वो बंदे को प्रॉपर फिनिश करो उसके पहले बंदा जो है वो ग्लूअल डाल सकता है। तो सेकंड सॉल्यूशन जो है उसका नाम है परफेक्ट सेंसिटिविटी। अब यहां पर मैं आपको क्या बोल रहा हूं ना, वो मैं आपको प्रॉपर तरीके से समझाता हूं। अब प्रॉब्लम के अंदर हमको पता है कि बंदे के सर के ऊपर जब एम चला जाता है तो आपका एम जो है वो बिल्कुल रीसेट हो जाता है। तो आपको जाना है ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर, आपकी जो भी सेंसिटिविटी है जिसके ऊपर आप खेल रहे हो उसी सेंसिटिविटी को रखना है और आपको ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर जो हमारे एडम चीचा खड़े हैं उस एडम चीचा को ड्रैग हेडशॉट मारने की ट्राई करनी है। और आपको प्रैक्टिस इस तरह से करनी है कि आप जब ड्रैग हेडशॉट मारना स्टार्ट करो और जैसे ही आपको पहला हेडशॉट दिखे आपको अपना फायर बटन उसी जगह पे रोक देना है। मतलब कि फायर बटन की मूवमेंट जो है वो हेडशॉट दिखते ही आपको रोक देनी है ताकि आपका एम बंदे के हेड पे ही रहेगा और फिर आप कितनी भी गोली मारोगे सामने वाले बंदे को हेडशॉट ही दिखेगा। तो मैक्सिमम बंदे ड्रैग हेडशॉट के अंदर क्या करते हैं कि बटन को ऊपर खींच देते हैं मगर फिर रुकने का नाम नहीं लेते और एक हेडशॉट लगने के बाद एम चला जाता है हवा में या फिर रीसेट होके वापस बॉडी पे आ जाता है और बंदा मरता है तो बॉडी शॉट से मरता है और हेडशॉट से किल नहीं मिलती है। तो आपको इस तरह से ट्रेनिंग ग्राउंड में प्रैक्टिस करनी है कि आपका एम एक बार हेड के ऊपर आए फिर आपका फायर बटन वहीं पे रुक जाना चाहिए, आपकी जो फिंगर है वो वहीं पे रुक जानी चाहिए ताकि बंदे को और जितनी भी गोलियां लगे वो सब गोलियां हेडशॉट ही रहे। ये चीज आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाओगे आप रनिंग एनिमी को भी मार पाओगे, आप खड़े हुए एनिमी को भी मार पाओगे। और मैक्सिमम ये ट्रिक्स सीखने के लिए आपको सबसे पहले टारगेट रेंज में एडम पे प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद आपको चला जाना है ट्रेनिंग ग्राउंड में और वहां पे जितने भी हमारे एकदम लेजेंडरी बंदे आते हैं सबको इस तरह से हेडशॉट मारने की ट्राई करनी है। अब गाइज ये दो सॉल्यूशन यूज करने के बाद भी बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जो ऐसी गन स्किन यूज करते हैं जिन गन स्किन के अंदर एक्यूरेसी माइनस होती है। तो गाइज आपको ऑलवेज ये प्रेफर करना है कि आपके गन के अंदर एक्यूरेसी माइनस ना हो, क्योंकि अगर गन्स रिकॉइल करती है, आपका एम बंदे के सर के ऊपर भी है और बुलेट अगर नीचे चली जाएगी तो आपके दो हेडशॉट लगने के बाद एम सर के ऊपर भी होगा, फिर भी तीसरी बुलेट नीचे जाएगी और बॉडी पे लगेगी और मैक्सिमम चांसेस है कि आपके किल बॉडी शॉट से आएंगे। तो आपको ऑलवेज ऐसी गन यूज करनी है जिसमें एक्यूरेसी हो सके तब तक माइनस ना हो, क्योंकि एक्यूरेसी माइनस वाली गन्स जो है वो लॉन्ग रेंज के अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत देती है और शॉर्ट रेंज के अंदर बॉडी शॉट से किल आने के जो चांसेस है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो गाइज आज के वीडियो में इतना ही था। I hope कि इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होगी, बहुत सारी चीज़ें जानने को मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर देना और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल आइकन क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लेना, ताकि आने वाले ऐसे ही ऑसम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। मैं आपको मिलता हूं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.